नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम कपिल सिक्का है और स्वागत है आपका study I Q education platform पे। फ्रेंड्स, आज हम एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक आपके साथ स्टार्ट करने जा रहे हैं। जैसे कि आप यहाँ पे पढ़ पा रहे हैं, ये है Ramesh Singh twelfth edition. Ramesh Singh twelfth edition क्यों इंपॉर्टेंट है, इसको जानने के लिए एक बार हम देखते हैं कि ये जो बुक है ये यूपीएससी एसएससी कैंडिडेट्स के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर आप बैंकिंग की प्रिपरेशन भी कर रहे हैं उस बिहाफ से भी ये जो बुक है ये आपके लिए बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है। इस सीरीज़ को मैं थोड़ा सा आपको बता दूं कि हम इसको comprehensive कवरेज करेंगे, चैप्टर वाइज करेंगे और अगले एक से दो महीने में हम पूरी सीरीज़ यहाँ पे ख़त्म कर लेंगे। ये सीरीज़ ख़त्म होने के बाद आप यूपीएससी एसएससी बैंकिंग में आए सारे क्वेश्चंस का प्रॉपर जवाब दे पाएंगे, आप उन क्वेश्चंस को सॉल्व कर पाएंगे और Prelims को क्रैक करने में आपके लिए बहुत हेल्पफुल ये सीरीज़ रहेगी। सिर्फ Prelims से नहीं, अगर आप यूपीएससी मेंस पे फोकस कर रहे हैं तो उसके लिए भी ये सीरीज़ बहुत इंपॉर्टेंट है। तो चलिए शुरू करते हैं सेशन को। मेरे बारे में एक बार मैं आपको बता देता हूँ, मैं इस प्लेटफॉर्म पे काफ़ी समय से आपको पढ़ा रहा हूँ। मैं यूपीएससी के कैंडिडेट्स को पिछले आठ साल से पढ़ाता आया हूँ। मैं पॉलिटी, Indian Economy, पीएसआईआर जैसे इंपॉर्टेंट टॉपिक्स को पढ़ाता हूँ। अगर आप मेरे से जुड़ना चाहते हैं तो आप मेरे इस टेलीग्राम चैनल पे मुझे फॉलो कर सकते हैं, GS by Kapil Sikka, at the rate Kapil live पे भी आप मुझे फॉलो कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहली चीज़, ये जो किताब है ये कम बाईस चैप्टर्स में डिवाइडेड है। हम चैप्टर वाइज आगे बढ़ेंगे, chapter one, chapter two, chapter three के फॉर्मेट में। जब तक ये सीरीज़ खत्म होगी, ये मेरा आपसे प्रॉमिस है कि आप इकोनॉमी में प्रो और एक्सपर्ट हो जाएंगे। कोई भी यूपीएससी का ऐसा क्वेश्चन जो आपके सामने आएगा आप उसे सॉल्व कर पाएंगे। अगर आपने कहीं मेरी इलेवेंथ एडिशन की वीडियोस देखी होंगी तो आप उस बात से वाकिफ़ होंगे, नहीं देखी हैं तो चलिए शुरू करते हैं ट्वेल्थ एडिशन से। तो सबसे पहली चीज़ इस चैप्टर की है वो है introduction. पहला चैप्टर है, नाम है introduction. जैसा कि नाम बता रहा है, introduction मतलब कंप्लीट introduction about economy. यहाँ पे हम बहुत सारी ऐसी टर्मिनोलॉजीज को समझेंगे जिसको हम डेली पढ़ते तो हैं न्यूज़पेपर में, पर हम कंफ्यूज रहते हैं। अक्सर हमें कंफ्यूजन होता है कि इसका मतलब क्या है। किसी ने सोशलिज्म कह दिया, किसी ने मार्क्सिज्म कह दिया, किसी ने वर्ड यूज़ कर लिया लेनिनिज्म, किसी ने वर्ड यूज़ कर लिया कैपिटलिज्म। हम कंफ्यूज हो जाते हैं, हम सोचते हैं कि ये है क्या। बहुत सारे स्टूडेंट्स पूछते हैं कि सर सोशलिज्म कम्युनिज्म का डिफरेंस बता दो, आपको भी शायद नहीं पता होगा। तो चलिए इस सीरीज़ में आज इस सेशन में आपको पता चलेगा उनके बीच का एक इनहेरेंट डिफरेंस। सबसे पहले अगर हम बात करें इस, इस चैप्टर की, चैप्टर वन को हम तीन पार्ट्स में पढ़ेंगे, video number one, video number two, video number three. अगर हम देखें video number one, video number one थोड़ी सी थ्योरेटिकल होगी, उसमें हम थ्योरे, थ्योरे, थोड़े थ्योरेटिकल कॉन्सेप्ट्स को देखेंगे। वीडियो नंबर टू जो होगी उसमें फर्दर एप्लीकेशन होगा और थ्री में हम करेंगे नेशनल इनकम। तो चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो नंबर वन से। सबसे पहले जैसे आप स्क्रीन पे देख पा रहे हैं कि एक हेडिंग है बुक में, अगर आप बुक, आपने बुक ले रखी है, नहीं तो अगर आपने बुक नहीं लिया हुआ है तो बहुत सारे स्टूडेंट्स मुझसे पूछते हैं कि क्या सर मुझे बुक लेनी चाहिए। बिल्कुल बुक लेनी चाहिए, बुक बहुत अच्छी है, उसे आप किसी भी रिटेलर से या ऑनलाइन प्लेटफॉर्म से परचेस कर सकते हैं। 12th Edition लीजिएगा, बिल्कुल लेटेस्ट है, उसमें कोविड वाले इंपॉर्टेंट फैक्ट्स एंड फिगर्स भी हैं और यूपीएससी के हिसाब से, एसएससी के हिसाब से भी वो बुक काफ़ी ज़्यादा बेटर है। बुक थोड़ी बल्कि है, स्टूडेंट्स पूछते हैं कि सर इतनी मोटी किताब है कैसे पढ़ेंगे। बिल्कुल आपको टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, वो सारी चीज़ें मैं यहाँ पे आपको पढ़ाऊंगा। आप जब क्लास कर रहे हैं तो आप उस चैप्टर को, उस पेज को जिसे मैं एक्सप्लेन कर रहा हूँ, उसको आप उस समय खोल के बैठिए और इस वीडियो के थ्रू उन लाइंस को समझिए। तो मैं यहाँ पे आपको कराऊंगा reading in between the lines. तो चलिए शुरू करते हैं रीडिंग बिटवीन द लाइंस. सबसे पहली बात अगर आप देखेंगे, यहाँ पे लिखा हुआ है more than a dismal science. क्या है more than a dismal science? यहाँ किसकी बात चल रही है? यहाँ बात चल रही है इकोनॉमिक्स की। इकोनॉमिक्स क्या है? एक डिस्मल साइंस है, ऐसा इस बुक में कहा गया है। इसके बाद हम देखेंगे डिफाइनिंग इकोनॉमिक्स। इकोनॉमिक्स होता क्या है? हम इस टर्म को रोज पढ़ते हैं, रोज सुनते हैं, शायद रोज प्रैक्टिस भी करते हैं, लेकिन आज हम समझेंगे कि एग्जैक्टली होता क्या है। फिर हम आगे बढ़ेंगे और एक कंफ्यूजन हमारी रहती है कि सर ये माइक्रो मैक्रो का क्या डिफरेंस होता है, उसे भी आज हम समझने की कोशिश करेंगे। उसके बाद हम देखेंगे एक इकोनॉमी के क्या-क्या पार्ट्स होते हैं। देखिए, ऑथर इस बुक में कहते हैं कि डिस्मल साइंस क्यों है। डिस्मल साइंस इसलिए कहा गया है क्योंकि इकोनॉमी कई बार एक सटीक मेंशन नहीं देती, रीजन नहीं देती किसी भी हैपनिंग का। लोग कहते हैं कि इकोनॉमी के थ्रू हम समझ सकते हैं कि कैसा डिमांड एंड सप्लाई रहेगा, लेकिन ये बुक कहती है कि ये डिस्मल साइंस इसलिए है क्योंकि ये बहुत ही डिप्रेसिंग और पुअर इन नेचर है। जब यहाँ पे टर्म लिखा गया डिप्रेसिंग और पुअर, इसका मतलब कोई भी अगर हैपनिंग हो रही है, आपके आसपास कोई भी घटना घट रही है, इकोनॉमिक घटना घट रही है, तो आपको उसका रीजन नहीं दे पाता। जैसे कि अगर कोविड क्राइसिस आई, कोविड क्राइसिस में सैनिटाइजर के प्राइसेस बहुत ज़्यादा बढ़ने लगे। ये किसी भी इकोनॉमिस्ट ने पहले से प्रिडिक्ट नहीं किया था कि इस तरह की क्राइसिस अगर आएगी, कोई हेल्थ क्राइसिस आएगी, तो वो वर्ल्ड की इकोनॉमी पे इस तरह का प्रभाव डालेगी। तो इसलिए यहाँ पे मेंशन किया गया है कि एक बहुत ही पुअर साइंस है। देखो, पुअर साइंस क्यों है? जब मैं बात करता हूँ साइंस की, मैं वो टर्म यूज करता हूँ साइंस। साइंस हमेशा एक एम्पेरिकल डेटा से चलती है। साइंस आपको एक सटीक विवरण देती है, एक सटीक एग्जाम्पल देती है और एक सटीक मेथड बता देती है कि वो चीज़ ऐसे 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 होगी। जैसे अब आप पूछो सन, आप पूछे मून, तो उनकी पूरी की पूरी जो, जो, जो स्ट्रैटेजी है या फिर जितना भी काम करने का तरीका है यूनिवर्स का, वो आपको पहले से प्री डिफाइंड हो चुका है, आपको पता है कैसे होता है। लेकिन इकोनॉमी होने के बाद भी, इकोनॉमिक्स में बहुत सारे फॉर्मूलाज होने के बाद भी ऐसे बहुत सारे एरियाज हैं जो अभी भी डिप्रेसिंग हैं या फिर जो अभी भी इकोनॉमिक पैराडाइम्स के अकॉर्डिंग नहीं चल पाते। इसलिए इसे यहाँ पे फेल्ड साइंस भी कहा गया है। फेल्ड साइंस इस, इसलिए कहा गया कि अगर आप देखेंगे 2008 का इकोनॉमिक क्राइसिस, 2008 के इकोनॉमिक क्राइसिस में किसी को नहीं पता था कि यूएस में इस तरह की क्राइसिस बॉयल हो रही है। किसी को नहीं पता था कि आने वाले टाइम में ऐसी क्राइसिस आएगी। कोई नहीं जानता था कि वो क्राइसिस वर्ल्ड को इस तरह इंपैक्ट करेगी कि जो टू डिजिट ग्रोथ चाइना देखता आ रहा है, जब मैं कह रहा हूँ टू डिजिट ग्रोथ मतलब कुछ एक दस परसेंट ग्रोथ जब चाइना देखता आ रहा है वो एकदम से स्लो डाउन पे आ जाएगा। इंडिया की सेवन परसेंट ग्रोथ एकदम से फाइव परसेंट पे चली जाएगी। ये सारी चीज़ें यहाँ पे इस पैराग्राफ में मेंशन है। देखो पैराग्राफ ये हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन जब टर्म था डिस्मल साइंस तो स्टूडेंट थोड़े से कंफ्यूज हो जाते हैं, इसलिए मैंने यह बात आपको समझा दी। लेकिन ये सारी बातों के बाद यहाँ पे लिखा गया है कि despite of all the facts this is the most invaluable science और most invaluable concept in nature. क्यों? क्योंकि इकोनॉमी एक ऐसी चीज़ है जिसे हम डे टू डे बेसिस पे कर पाते हैं, डे टू डे बेसिस पे हमारा पार्ट एंड पार्सल है। आप अगर ये बोलें कि मैं इकोनॉमी से जुड़ा नहीं हूँ, आप ये बोलें कि मैं इकोनॉमिक्स प्रैक्टिस नहीं करता, तो फिर आप गलत हैं। क्यों गलत हैं? जैसे ही आप अपने घर से बाहर निकलते हैं, आप कोई भी इकोनॉमिक एक्टिविटी करते हैं, आप कोई भी ऐसी एक्टिविटी करते हैं जिसमें डिमांड सप्लाई इन्वॉल्व है, आप कोई भी ऐसी एक्टिविटी करते हैं जिसमें मनी इन्वॉल्व है, तो आप ये नहीं कह सकते कि मैंने इकोनॉमिक एक्टिविटी नहीं की या मैं इकोनॉमिक एक्टिविटी का पार्ट नहीं बना। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट बात हो जाती है। अगर आपसे कोई डेफिनेशन पूछे, कोई मैं आपसे कहूँ कि डेफिनेशन बताओ, तो आपको याद रखने वाली बात यह है कि ये एक ऐसी इकोनॉमिक एक्टिविटी है जो ह्यूमन बींग्स करते हैं। ऑब्वियसली बात है, ह्यूमन बींग्स के बीच की होने वाली ट्रेड एंड कॉमर्स की एक्टिविटी, होने वाली मनी एक्सचेंज की एक्टिविटी को हम क्या कहते हैं? हम कहते हैं कि ये इकोनॉमिक्स है, यही अर्थशास्त्र है, यही इकोनॉमिक्स है। जैसे कि इस बुक में एक एग्जाम्पल दिया हुआ है। एग्जाम्पल है कि अगर आप कोई रिलीजियस एक्टिविटी में जा रहे हैं, आप मंदिर जा रहे हैं, क्या मंदिर जाना और प्रेयर करना इकोनॉमिक एक्टिविटी है? बिल्कुल प्रेयर करना इकोनॉमिक एक्टिविटी नहीं है, लेकिन उस ड्यू कोर्स में जब आप मंदिर जा रहे हैं, आप घर से निकले, आपने बस, टेंपो, टैक्सी, अपनी कार जो भी आप यूज करते हैं आप उससे गए, आपने कुछ पेट्रोल खरीदा, टिकट खरीदा, आप एक इकोनॉमिक एक्टिविटी में सम्मिलित हुए, आप इनकॉर्पोरेटेड हुए, इंक्लूडेड हुए, आपने प्रसाद खरीदा, आप उस इकोनॉमिक एक्टिविटी में इंक्लूडेड हुए, आपने दान दक्षिणा दी, वो भी एक इकोनॉमिक एक्टिविटी है। हाँ, भगवान के सामने जो हाथ जोड़े, जो पूजा करी, जो मन्नत मांगी, वो एक इकोनॉमिक एक्टिविटी नहीं होगी, लेकिन हाँ बाद में बोलोगे कि ग्यारह रुपए का प्रसाद चढ़ाऊंगा तो वो भी एक इकोनॉमिक एक्टिविटी मानी जाएगी। तो यही बात यहाँ पे एक एग्जाम्पल के थ्रू बहुत अच्छी तरह से बताई गई है कि इकोनॉमिक एक्टिविटी वो सारी एक्टिविटीज होती हैं जिसमें पैसे का आदान प्रदान, मतलब जिसमें मनी इन्वॉल्व होता है, मनी का एक्सचेंज, होता है। याद रखने वाली बात यह है कि इकोनॉमिक्स हमेशा मनी के एक्सचेंज पे डिपेंडेंट होती है। जहां जहां पे मनी का एक्सचेंज हो रहा है, जहां पे पहले जमाने में बार्टर ट्रेड होता था, मतलब किसी भी तरह का गुड्स एंड सर्विसेज का एक्सचेंज हो रहा है, मनी का एक्सचेंज हो रहा है, हम वहां पे फौरन समझ जाएंगे कि यहाँ पे इकोनॉमिक एक्टिविटी हुई है। यहां तक क्लियर है। इसके बाद अगर आप एक और डेफिनेशन मुझसे पूछें तो एक और डेफिनेशन ये कहती है कि ये गुड्स एंड सर्विसेज की स्टडी है। इकोनॉमिक्स एक स्टडी है गुड्स एंड सर्विसेज की जो एक पर्टिकुलर टेरिटरी में प्रोड्यूस किए जाते हैं। ठीक है, अब आपकी कंट्री है, आपकी कंट्री, इसको हम जीडीपी में भी देखेंगे, आपकी कंट्री में कोई गुड्स एंड सर्विसेज प्रोड्यूस हो रहे हैं, किसी भी तरह के गुड्स एंड सर्विसेज का प्रोडक्शन हो रहा है, उसको हम क्या बोलेंगे? वो एक इकोनॉमिक एक्टिविटी का पार्ट है। वो क्या है? एक इकोनॉमिक एक्टिविटी है। ये मेन जो एक्टिविटी है ये आती है सप्लाई एंड डिमांड फैक्टर पे। यहाँ पे आप देख पा रहे हैं, यहाँ लाइन भी मेंशन है, सप्लाई एंड डिमांड फैक्टर पे। मैंने गुड्स की डिमांड की, आपने सप्लाई किया, मैंने उन गुड्स के लिए आपको पेमेंट किया, हो गई इकोनॉमिक एक्टिविटी। आपने गुड्स का प्रोडक्शन कराया, आपने लेबर को पेमेंट किया, हो गई इकोनॉमिक एक्टिविटी। आपने रॉ मटेरियल परचेज किया, आपने रॉ मटेरियल वाले को पेमेंट किया, हो गई इकोनॉमिक एक्टिविटी। ये सारी चीजें इकोनॉमिक एक्टिविटी का पार्ट है। इकोनॉमिक्स का एक और बहुत इंपॉर्टेंट रोल यहाँ पे मेंशन किया गया है, वो ये है कि कोई भी इकोनॉमी में या कोई भी कंट्री में हम कहें, एक कंट्री में जो गुड्स होते हैं वो बहुत स्केर्स होते हैं। गुड्स कैसे होते हैं? बहुत स्केर्स होते हैं। यहाँ पे टर्म स्केर्स का मतलब है लिमिटेड गुड्स, मतलब गुड्स सब लोगों के हिसाब से नहीं होते, पॉपुलेशन ज्यादा है, गुड्स कम है, नेचुरल रिसोर्सेज कम है। तो इकोनॉमिक्स यही काम आती है। इकोनॉमिक्स कहती है कि जो रिसोर्सेज हैं वो स्केर्स हैं, जितनी भी रिसोर्सेज अवेलेबल हैं वो स्केर्स हैं, लेकिन लोगों की जो नीड्स हैं वो अनलिमिटेड है। ठीक है, लाखों ख्वाहिशें हैं, हजारों ख्वाहिशें हैं, लेकिन उन ख्वाहिशों को पूरे करने के लिए रिसोर्सेज नहीं है। अब ऑयल कंट्री में नहीं है, ठीक है, बहुत सारे मिनरल्स इंपॉर्टेंट हैं, कंट्री में नहीं है। आजकल आपके सिलिकॉन चिप्स बनाने के लिए जो मेटल आ रहा है, जो जो मिनरल्स आ रहे हैं, वो आपकी कंट्री में अवेलेबल नहीं है। तो उसके लिए यही एक इकॉनमी कहता है। इकॉनमी की एक डेफिनेशन ये भी होती है कि एक सोसाइटी जब अपनी डिमांड्स और सप्लाई को मैनेज करती है, अपने पास जो गुड्स अवेलेबल हैं उस गुड्स को प्रॉपरली यूटिलाइज करती है, जिसे आप कहते हैं optimization of goods and proper utilization of goods. मतलब जो आपके पास लिमिटेड रिसोर्सेज हैं उन लिमिटेड रिसोर्सेज से आप मैक्सिमम लोगों का बेनिफिट करना चाहें तो उसी को हम क्या कहते हैं, उसी को हम कहते हैं इकोनॉमिक्स। और उसी को हमने कितनी बार देखा है, टर्म यूज किया जाता है इकोनॉमिक प्लानिंग। इसे हम चैप्टर थ्री में फिर से पढ़ेंगे। यहां तक आशा करता हूं बात समझ में आ गई। अभी जैसा आप स्क्रीन पे देख पा रहे हैं, यहाँ पे एक चार्ट है, चार्ट में डिमांड सप्लाई इक्विलिब्रियम की बात की गई है। तो इसका मतलब हम ये निष्कर्ष निकालेंगे कि इकोनॉमी दो एरियाज पे बात करती है। इकोनॉमी कहती है कि गुड्स जो हैं, देखो गुड्स तो स्केर्स हैं, गुड्स तो हमेशा स्केर्स होंगे, रिसोर्सेज हमेशा स्केर्स होंगे। दुनिया में जितनी पॉपुलेशन है उसके अकॉर्डिंग कभी भी रिसोर्सेज पूरे नहीं पड़ेंगे। रिसोर्सेज और गुड्स हमेशा कम होंगे, डिमांड हमेशा ज़्यादा होगी। रीज़न, पॉपुलेशन बढ़ती जा रही है, रिसोर्स डिप्लीशन होता जा रहा है, रिसोर्सेज कम होते जा रहे हैं, तो डिमांड तो बढ़ रही है लेकिन रिसोर्सेज कम हो रहे हैं। तो इसी के लिए बेस्ट होता है इकोनॉमिक्स। इकोनॉमिक्स एक ऐसी फील्ड है, एक ऐसा डिसिप्लिन है, एक ऐसा सब्जेक्ट है जो इस घटते रिसोर्सेज को, कम होते रिसोर्सेज को और बढ़ती हुई डिमांड को क्या करेगा, यहां पे आप देख रहे हैं बैलेंस करेगा। क्या करेगा? बैलेंस करेगा। ये बात इंपॉर्टेंट है, याद रखने वाली है। तो अगर एक मैं वर्किंग डेफिनेशन की बात कहूं, सर एक वर्किंग डेफिनेशन दे दो जो exam में आएगी। वर्किंग डेफिनेशन क्या आएगी? All activities concerned with profit, loss, livelihood, occupation, wage, employment etcetera are nothing but economic activities. तो ऐसे याद रखना, ये सारी एक्टिविटीज जो हैं ये सब की सब इकोनॉमिक एक्टिविटीज का पार्ट है। यहां तक चीजें क्लियर हो गई हैं, आगे बढ़ते हैं। अगला जो कंपोनेंट है वो बात करता है माइक्रो और मैक्रो की। स्टूडेंट्स कंफ्यूज रहते हैं, सर ये माइक्रो मैक्रो बहुत कंफ्यूजिंग टर्म हो जाती है, क्या होता है? देखो माइक्रो जैसा कि टर्म बताता है सूक्ष्म, ठीक है, छोटा पार्ट। मैक्रो जैसे कि टर्म बताता है एक बड़ा एरिया। तो यही यहाँ पे बात है कि पहले अगर आप बात करें 1930 से पहले के वर्ड की, 1930 से पहले कभी भी मैक्रो इकोनॉमिक्स की चर्चा नहीं होती थी, कभी नहीं होती थी, क्योंकि पहले मार्केट्स जो है वो कैपिटलिज्म पे चलती थी, ठीक है, कोई डिमांड सप्लाई की बात नहीं करता था, कोई चिंता का विषय नहीं था कि डिमांड कम है सप्लाई ज़्यादा है, सप्लाई कम है डिमांड ज़्यादा है, सरकारों की चिंताएं नहीं थी, क्योंकि मार्केट जो है वो एक फ्री मार्केट थी। जैसी डिमांड होती थी वैसे गुड्स आ जाते थे, जैसे गुड्स की सप्लाई हो जाती थी वैसे प्राइसेस सेट हो जाते थे, तो गवर्नमेंट कोई इंटरवेंशन नहीं करती थी। तो इसलिए गवर्नमेंट्स को कभी जीडीपी बढ़ने की जरूरत नहीं पड़ी, गवर्नमेंट को कभी इन्फ्लेशन बढ़ने की जरूरत नहीं पड़ी, क्योंकि सरकारें थी भी नहीं, ठीक है। अधिकतर दुनिया जो थी वो कॉलोनीज थी, कोई फ्रेंच कॉलोनी थी, कोई इंग्लिश कॉलोनी थी, तो कभी इकोनॉमिक्स के कॉन्सेप्ट ना उस तरह से पढ़े नहीं गए, सिर्फ और सिर्फ डिमांड सप्लाई पढ़ लेते थे और फैक्ट्री उसके अकॉर्डिंग गुड्स को प्रोड्यूस कर देती थी, डिलीवर कर देती थी। इसके लिए कभी भी हमें मैक्रो टर्म की जरूरत नहीं पड़ी, हमने हमेशा फोकस किया माइक्रो पे। लेकिन 1930 का जो ग्रेट डिप्रेशन आया, जहां पे सरकारों के इनकम कम हुई, जहां पे इंडस्ट्रीज बंद हुई, जहां पे रिसोर्सेज खत्म हुए, ठीक है, जहां प्रोडक्शन बंद हो गए, जॉबलेसनेस बढ़ गई, अनएम्प्लॉयमेंट बढ़ गई, वर्ल्ड की जीडीपी गिरने लग गई, ठीक है, जो बड़ी बड़ी कंट्रीज थी यूके, यूएसए, इनकी जीडीपी जो है वो गिरने लग गई। यूरोपियन कंट्रीज जो थी, जो इंडस्ट्रियलाइजेशन के हब थे, वो बंद होने लग गए। तो वहाँ पे पहली बार चर्चा हुई एक और बात की, जिसको आज आप कहते हैं मैक्रो इकोनॉमिक्स। इनके अगर आप मैक्रो इकोनॉमिक्स के फादर पूछे जाएं कभी तो मार्क करके आ जाना कि जॉन मेयर्ड कीन्स थे, जो एक, एक यूके के ब्रिटिश इकोनॉमिस्ट जिन्हें कहा जाता है। जॉन मेयर्ड कीन्स जो हैं ये मैक्रो इकोनॉमिक्स के फादर हैं। इन्हीं की राइटिंग्स में, इन्हीं की राइटिंग्स में पहली बार चर्चा हुई मैक्रो इकोनॉमिक्स की। तो यहाँ देख लेते हैं एक, एक सिंगल लाइन में कि मैक्रो जो है वो टॉप डाउन अप्रोच की बात करती है, माइक्रो जो है वो बॉटम अप अप्रोच की बात करती है। बॉटम अप मतलब छोटे लेवल पे माइक्रो स्टडी करती है और वहां से ऊपर जाती है, यहाँ पे मैक्रो स्टडी करती है और यहाँ से नीचे आती है। तो ये है माइक्रो और मैक्रो का डिफरेंस। ये है आपकी माइक्रो, ये है आपकी मैक्रो। आशा करता हूं यहां तक चीजें क्लियर हो गई हैं। अब एक कोरिलेशन पढ़ लेते हैं, हमें क्यों माइक्रो और मैक्रो को एक साथ पढ़ना होता है। देखो, मैं आपसे बोलूं कि गुड्स की डिमांड और सप्लाई में क्राइसिस है, डिमांड बहुत ज्यादा है, सप्लाई बहुत लिमिटेड है। ये कौन सा कंपोनेंट हुआ? ये कंपोनेंट हुआ आपका माइक्रो। ये कंपोनेंट हुआ माइक्रो, मतलब आप सूक्ष्म एरिया में, सूक्ष्म लेवल पे आप देख रहे हैं, माइक्रो लेवल पे एकदम नीचे आके आप देख रहे हैं, जमीन पे आके देख रहे हैं कि देखो डिमांड बहुत ज्यादा है, सप्लाई बहुत कम है। तो क्या होगा जब मैं कहता हूं डिमांड ज्यादा है, सप्लाई कम है, तो प्राइस राइज होगा। ये क्या हुआ? मैक्रो। अच्छा, फिर क्या किया जाएगा? इसके इंपैक्ट को पढ़ा जाएगा, इसके इंपैक्ट को पढ़ा जाएगा कि ये प्राइस राइज का जो इंपैक्ट है इससे क्या होगा। इससे होगा इन्फ्लेशन, इससे क्या होगा? महंगाई। और जैसे ही इन्फ्लेशन हो जाएगा तो वो हमारा क्या आ जाएगा कि हम मैक्रो टॉपिक को पढ़ रहे हैं। मतलब जो गुड्स की डिमांड सप्लाई में जो चेंजेस आते हैं, गुड्स की डिमांड सप्लाई में जो बदलाव आते हैं, उसको, उससे होने वाले प्रभाव, उससे होने वाले इंपैक्ट को हम क्या कहते हैं? मैक्रो इकोनॉमिक्स। ठीक है, तो यही हुआ कि गुड्स की सप्लाई में इंपैक्ट आया, गुड्स की सप्लाई में चेंजेस आए, चेंजेस से क्या हुआ? प्राइसेस बढ़े, और प्राइसेस से आपने क्या देखा? ओवरऑल इकोनॉमी पे इन्फ्लेशन बढ़ गई। आपने क्या देखा कि ओवरऑल जीडीपी कम हो गई। ठीक है, तो यही बात है माइक्रो और मैक्रो का डिफरेंस। अगर आप यहाँ पे एक इस टेबल को पढ़ पा रहे हैं तो आपको बेटर समझ में आएगा कि माइक्रो जो है वो एक इंडिविजुअल यूनिट की बात करती है। माइक्रो एक इंडिविजुअल यूनिट की बात करती है, मैक्रो जो है वो पूरे इकोनॉमी की बात करती है। माइक्रो जो है वो मार्जिनल एनालिसिस की बात करती है, मैक्रो जो है वो नेशनल इनकम, एम्प्लॉयमेंट जैसी बड़े मुद्दों की बात करती है। माइक्रो का एनालिसिस सिंपल है, डिमांड नहीं आई, सप्लाई नहीं आया, प्राइस बढ़ गया। प्राइस बढ़ने के इंपैक्ट को हमने कहा महंगाई हो गई, तो एक लार्जर ग्रुप को आपको स्टडी करना पड़ता है। देखो महंगाई भी क्या होती है ना, महंगाई भी रिलेटिव होती है, गरीबों के लिए बहुत ज़्यादा होती है। आजकल लोग कह रहे हैं कि पेट्रोल सौ रुपये जा रहा है, हमें फ़र्क नहीं पड़ रहा। बहुत सारे ऐसे लोग हैं जिन्हें बहुत फ़र्क पड़ रहा है। तो इसलिए हमने महंगाई को कहाँ रखा, हमने मैक्रो में रखा, उससे हम अलग अलग ग्रुप्स की स्टडी कर पाते हैं। ठीक है, प्राइस राइज सबके लिए हुआ है। आप ये नहीं कहोगे कि पेट्रोल का दाम नहीं बढ़ा, आप ये कहोगे कि हाँ पेट्रोल का दाम तो मेरे लिए भी बढ़ा और तेरे लिए भी बढ़ा और इसके लिए भी बढ़ा, महंगाई का मुझे फर्क नहीं पड़ा, आपको पड़ा होगा, है ना। तो यही बात है, यहाँ पे इस फंडे को माइक्रो और मैक्रो में आप इस तरह से डिवाइड कर सकते हो। इनकम एनालिसिस, प्राइस एनालिसिस, जैसा मैंने अभी आपको बताया। इसके बाद एक कंपैरेटिव स्टडी है और एक आप ग्रोइंग, जो इकोनॉमी आपकी ग्रो हो रही है, जो उसकी प्रॉब्लम्स हैं, उसको पढ़ने में हेल्प करता है। तो माइक्रो इकोनॉमिक्स क्या करता है, अगर हम बहुत सिंपल शब्दों में फिर से समझें तो माइक्रो इकोनॉमिक्स फोकस करता है इनपुट पे। वो किस पे फोकस करता है? वो फोकस करता है इनपुट पे। और मैक्रो किस पे फोकस करता है? मैक्रो फोकस करता है, माइक्रो फोकस करता है इनपुट पे। मैक्रो का जो ज्यादा फोकस है, जो मेन मैक्रो का फोकस है, वो है फाइनल इंपैक्ट पे या इफेक्ट पे। फाइनल इफेक्ट, फाइनल इंपैक्ट को आप मैक्रो में स्टडी करेंगे, इनपुट को आप माइक्रो में स्टडी करेंगे। सिंपल है। ये चीज़ें देखो इस तरह से पूछी नहीं जाती हैं, यूपीएससी ने पूछना बंद कर दिया है, एसएससी वन लाइनर में पूछ लेती है, लेकिन फिर भी क्योंकि न्यूज़पेपर पढ़ना है, डेली Current Affairs करने हैं, तो इनकी समझ होना बहुत नेसेसरी है। होपफुली आपको समझ में आया है, नहीं आया आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। आगे चलते हैं। ये बुक आगे बात करती है इकोनॉमिक्स और इकोनॉमी के डिफरेंस को। हम ना हमेशा से कंफ्यूज रहते हैं कि इकोनॉमिक्स और इकोनॉमी का डिफरेंस क्या है। हम एक साथ समझ लेते हैं, हम कहते हैं जो इकोनॉमिक्स है वही इकोनॉमी है। कितनी बार ऐसा होता है, हम कहते हैं कि इकोनॉमिक्स ही इकोनॉमी है और इकोनॉमी इकोनॉमिक्स है, ऐसा बिल्कुल नहीं है। देखो इकोनॉमिक्स क्या है, इकोनॉमिक्स बेसिकली एक सब्जेक्ट है, एक डिसिप्लिन है। तो आपको क्या पढ़ना है, आपको इकोनॉमिक्स नहीं पढ़ना। आप जब यूपीएससी की बात कर रहे हैं, जीएस की बात कर रहे हैं, आप एसएससी की बात कर रहे हैं, आपको इकोनॉमिक्स नहीं पढ़ना, आपको क्या पढ़ना है, आपको पढ़ना है इकोनॉमी।
Indian Economy, भारतीय अर्थव्यवस्था पढ़नी है आपको। तो इकोनॉमिक्स क्या होता है? इकोनॉमिक्स एक थ्योरेटिकल कॉन्सेप्ट है। इकोनॉमिक्स बिहेवियर स्टडी करता है, इकोनॉमिक्स डिसीजन मेकिंग में हेल्प करता है सरकारों के, और उसके होने वाले इंपैक्ट जो हैं, ठीक है, इकोनॉमी क्या हुई, इकोनॉमी उससे होने वाला इंपैक्ट, यानी इकोनॉमिक्स के जो इंपैक्ट होते हैं वो आपको कहाँ दिखते हैं? वो आपको इकोनॉमी में दिखते हैं। इकोनॉमिक्स के कॉन्सेप्ट आपको प्रैक्टिकली अप्लाई करने होते हैं इकोनॉमी पे। इन्फ्लेशन तो हमने कॉन्सेप्ट पढ़ा, हम पढ़ेंगे इन्फ्लेशन होता क्या है, इन्फ्लेशन होता कैसे है, इन्फ्लेशन के रीजंस क्या हैं। लेकिन जब हम पढ़ेंगे आरबीआई का रोल तो हम देखेंगे कि आरबीआई कैसे इस इन्फ्लेशन के अफेयर को डील करता है, कैसे इस, इस इन्फ्लेशन के प्रॉब्लम को स्टडी करता है। ये एक हमारे लिए बात इंपॉर्टेंट हो जाती है। तो ये डिफरेंस है, बहुत सिंपल सा डिफरेंस है इकोनॉमिक्स और इकोनॉमी का डिफरेंस। अगली चीज, अगली चीज जो हम यहाँ पढ़ने जा रहे हैं, जो हमारे लिए इंपॉर्टेंट है, <clears throat> वो है सेक्टर्स ऑफ इकोनॉमी। हम सुनते आते हैं कि सर ये primary sector, secondary sector, tertiary sector, ये क्या सेक्टर है, कौन से सेक्टर हैं? ये सेक्टर हम आज और डिटेल में पढ़ेंगे, ये कौन से सेक्टर्स हैं और इन सेक्टर्स में मिलने वाली जॉब्स को क्या कहा जाता है। देखो सेक्टर्स को आप पांच लीनियर फॉर्मेट में डिवाइड कर सकते हो, पांच तरह से आपको सेक्टर्स मिलेंगे, ठीक है। तो सेक्टर तो अमूमन आप किसी भी इकोनॉमी में हो, आप सोशलिस्ट इकोनॉमी में हो, आप कैपिटलिस्ट इकोनॉमी में हो, आप किसी इकोनॉमी में हो, ये सेक्टर्स आपको जरूर मिलेंगे। तो ये सेक्टर्स क्या हैं, यूनिवर्सल हैं हर इकोनॉमी में। चाइना में भी आपको यही सेक्टर मिलेंगे, इंडिया में भी यही सेक्टर मिलेंगे, यूरोप की किसी कंट्री में भी आपको इकोनॉमी के यही पांच सेक्टर्स मिलेंगे। तो एक बार सेक्टोरल स्टडी कर लेते हैं कि सेक्टर जो है इकोनॉमी के वो पांच तरह से डिवाइड किए जा सकते हैं। Number one primary sector, number two secondary sector, number three tertiary sector, number four quaternary sector and number five quinary sector. याद रखना ये पांच सेक्टर बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर मैं आपसे बात करूं प्राइमरी सेक्टर की, तो प्राइमरी सेक्टर वो सेक्टर होते हैं जहां पे आप प्राइमरी रूप से, जहां पे first mode of economic interaction होता है, प्राइमरी रूप से जहां पे आप एंगेज होते हैं, ठीक है। जैसे कि first mode of economic interaction मैं आपको बोलूं कहां होगा, first mode of economic interaction आपको होगा एग्रीकल्चर फील्ड में, फर्स्ट मोड होगा आपका फार्मिंग में। तो इस सेक्टर में वो चीजें होंगी जो फर्स्ट मोड ऑफ इंटरेक्शन कराएंगी इकोनॉमी का, फ्यूल सेक्टर, ठीक है। देन उसके बाद फिशिंग सेक्टर, फ्यूल मतलब फ्यूल का extraction, forestry sector, metal, mining, minerals, ये सारे सेक्टर्स आपके कौन से सेक्टर होंगे, फार्मिंग और सॉरी प्राइमरी सेक्टर का पार्ट बनेंगे।
ये सारे सेक्टर्स प्राइमरी सेक्टर का पार्ट बनेंगे। अच्छा, इनमें जो जॉब्स मिलती हैं उन्हें कई बार हम ब्लू कॉलर जॉब्स भी कहते हैं, लेकिन अधिकतर हम उनको रेड कॉलर जॉब्स भी कहते हैं। तो यूजुअली आप दोनों चीज़ें पढ़ेंगे। आप बोलेंगे सर सर रेड नहीं होता, ब्लू होता, हमने तो ब्लू पढ़ा था। बिल्कुल सही पढ़ा था। कई जगह पे ब्लू कॉलर जॉब्स भी कहा जाता है और कई जगह पे इनको रेड कॉलर जॉब्स का पार्ट भी कहा जाता है। मतलब जैसे कि एक किसान है, ठीक है, जो प्राइमरी सेक्टर में एम्प्लॉयड है, एक ऐसा पर्सन है जो माइनिंग का काम कर रहा है, माइनिंग सेक्टर में एम्प्लॉयड है, तो आप कौन सी कॉलर जॉब बोलेंगे? बोलोगे वो रेड कॉलर जॉब का पार्ट है, बोलोगे वो ब्लू कॉलर जॉब का पार्ट है। अच्छा, प्राइमरी सेक्टर के बाद जो इंपॉर्टेंट सेक्टर आता है वो आता है सेकेंडरी सेक्टर। क्यों? प्राइमरी सेक्टर को प्राइमरी इसलिए कहा गया है क्योंकि वो सेकेंडरी सेक्टर को रॉ मटेरियल प्रोवाइड करता है। आपने किसानी करी, एग्रीकल्चर किया, एग्रीकल्चर से आपने लेटस से वीट प्रोड्यूस किया, आपने क्या किया, वीट, ठीक है, गेहूँ प्रोड्यूस किया, चावल प्रोड्यूस किया, ठीक है, आपने चावल, चावल की खेती की। अब आपने जो गेहूँ प्रोड्यूस किया वो गेहूँ आगे जाके प्रोसेसिंग होगा, फैक्ट्री जाएगा, वहाँ पे क्रशिंग होगी, प्रोसेसिंग होगी, आटा बनेगा, मैदा बनेगा, पिज़्ज़ा बेस बनेगा, बेकरी प्रोडक्ट्स बनेंगे। वो सब क्या हुए? वो सब हुए आपके सेकेंडरी सेक्टर। तो secondary sector basically manufacturing sector होती हैं, यानी जितनी भी इंडस्ट्रीज होती हैं वो सब सेकेंडरी सेक्टर का पार्ट होती हैं। फूड प्रोसेसिंग सेक्टर, हमने गेहूँ निकाला प्राइमरी सेक्टर में, फिर वो प्राइमरी सेक्टर से हमने गेहूँ कहाँ भेज दिया, सेकेंडरी सेक्टर में। सेकेंडरी सेक्टर से गेहूँ का आटा बना, आटा से पिज़्ज़ा बेस बना, मैदे से पिज़्ज़ा बेस बना, ठीक है, जो भी वाइट फ्लोर बना, व्हीट फ्लोर बना, जो भी बना, बिस्किट्स बने, बेकरी बनी, ये सारे के सारे ऐसे एरियाज जहाँ पे गुड्स को फाइनली प्रोड्यूस किया जाता है, ठीक है। तो आप ये कह सकते हैं कि प्राइमरी सेक्टर मेनली डील करता है रॉ मटेरियल से। प्राइमरी सेक्टर क्या करता है, वो रॉ मटेरियल को प्रिपेयर करता है और सेकेंडरी सेक्टर उस रॉ मटेरियल को प्रोसेस करता है और फाइनल गुड्स की शेप देता है। क्या देता है? फाइनल गुड्स की शेप देता है। हमने क्या किया, कच्चा तेल निकाला। जब वो कच्चा तेल रिलायंस की रिफाइनरी में चला गया तो वो सेकेंडरी सेक्टर में आ गया। हमने क्या किया, मेटल और मिनरल्स निकाले, ठीक है, हमने हमने सोने की खदान से सोना निकाला। जब वो फाइनल नेकलेस बनने चला गया, जब वो फाइनल एक ऑर्नामेंट बनने चला गया, एक जेवरात बनने चला गया, तो वो क्या हो गया, सेकेंडरी सेक्टर का पार्ट हो गया। और यहाँ पे काम करने वाले लोग कौन होते हैं, ब्लू कॉलर जॉब के पार्ट होते हैं। जब मैं कहता हूँ collar job, blue collar job का मतलब ये यूजुअली कॉलर से यहाँ टर्म दिया जाता है कि आप जब आप ब्लू कॉलर इसलिए कहे, कहे जाते हैं कि जब आप फैक्ट्रियों में काम करते हैं तो आपके अधिकतर कपड़े जो हैं वो गंदे हो जाते हैं ना, फैक्ट्रियों में मशीनों के साथ काम कर करके, तो ब्लूइश थोड़े से मशीन की गंदगी ब्लूइश हो जाता है, तो वो ब्लू कॉलर यहाँ पे दिया जाता है। इसके अलावा ग्रे कॉलर और भी बहुत सारे कॉलर्स हैं, पिंक कॉलर, ये हम टाइम टू टाइम चैप्टर के साथ साथ पढ़ते रहेंगे। तो आशा करता हूँ यहाँ पे दोनों बातें क्लियर हो गई हैं, आपने समझ लिया है बहुत अच्छी तरह से। प्राइमरी सेक्टर कोई डाउट नहीं रहना चाहिए, सेकेंडरी सेक्टर कोई डाउट नहीं रहना चाहिए।
अब चलते हैं टर्शरी सेक्टर की तरफ। टर्शरी सेक्टर्स को हम, टर्शरी सेक्टर को हम दो तरह में डिवाइड कर सकते हैं। यहाँ पे जैसा कि आप स्क्रीन पे अभी देख रहे हैं, टर्शरी और tertiary and the other one is sorry quaternary, ठीक है। अब टर्शरी आप देख रहे हैं, क्वाटनरी देख रहे हैं, ये दोनों जो हैं ये टर्शरी का ही पार्ट माना जाता है। यूजुअली कहा जाता है टर्शरी से ही क्वाटनरी सेक्टर निकला है। कैसे निकला है ये भी मैं आपको एग्जाम्पल के थ्रू बताऊंगा। तो पहली चीज अगर आप यहां देख रहे हैं टर्शरी सेक्टर, हमने देखा, हमने गुड्स को प्रोड्यूस किया, हमने उन गुड्स को फाइनली सेकेंड टर्म में कहाँ भेजा, हमने उन गुड्स को प्रोडक्शन के लिए भेजा, फिनिशिंग के लिए भेजा, और फाइनली हमने क्या किया उसके बाद हम अब उसको ट्रांसपोर्ट करेंगे। हम क्या करेंगे, फैक्ट्री से उन गुड्स को सप्लाई करेंगे लोगों के घरों तक, मार्केट तक। उसके लिए आपको क्या चाहिए, उसके लिए आपको चाहिए सर्विस सेक्टर। आपको सर्विस सेक्टर में कौन मिलेंगे, ट्रांसपोर्ट सेक्टर मिलेंगे, ठीक है, फीडबैक लेने वाले लोग मिलेंगे, ठीक है, कॉलिंग वाले लोग मिलेंगे, ठीक है। तो इस तरह के आप देखेंगे ट्रांसपोर्टेशन, सर्विस सेक्टर, ठीक है, सर्विसेज देनी है। देन उसके बाद आप देखेंगे कम्युनिकेशन सेक्टर, ये सब क्या बनेंगे, ये सब आपका टर्शरी सेक्टर का पार्ट बनेंगे। ये कौन होंगे, ये सब टर्शरी सेक्टर का पार्ट होंगे। अच्छा, अब यहाँ पे रहने वाले लोगों को क्या बोलोगे, जल्दी से बताओ कमेंट सेक्शन में। यहाँ पे रहने वाले लोगों को बताओगे ये लोग व्हाइट कॉलर वाले हैं। कौन है ये लोग, ये लोग व्हाइट कॉलर वाले हैं। व्हाइट कॉलर क्यों? क्योंकि भाई इनके कपड़े तो कभी गंदे नहीं होते, मस्त एसी रूम में बैठते हैं जाके, एयर कंडीशनर चल रहा होता है, बढ़िया से शोरूम्स होते हैं और कॉल सेंटर्स होते हैं, या फिर ऐसी जगहें होती हैं जो साफ सुथरी होती हैं, जैसे जहाँ पे आपको अपने हाथ पैर मुंह गंदे नहीं करने, तो वाइट कॉलर, जैसे कपड़े पहन के गए थे ऐसे रेंसी चमक वाले वापस घर आ गए। तो ये होते हैं वाइट कॉलर जॉब्स। अच्छा, ये वाइट कॉलर जॉब्स भी दो तरह की जॉब्स में डिवाइडेड होती हैं। कुछ होती हैं आपकी स्किल्ड जॉब्स। अब भाई कुछ होती हैं सेमी स्किल्ड जॉब्स। अब ड्राइविंग के लिए, ट्रक ड्राइविंग के लिए कुछ तो स्किल्स चाहिए, सेमी स्किल्ड हो गया या स्किल चाहिए। कुछ आपकी यहाँ पे होंगी स्किल्ड जॉब्स, सेल्स में आप बैठे हुए हैं, ठीक है, रिटेल सेल में आप बैठे हुए हैं, लेकिन इसमें कुछ हाई स्किल जॉब्स भी होती हैं, वही टर्शरी का सेकेंडरी पार्ट बना देती हैं, उसी को हम कहते हैं क्वाटनरी सेक्टर। है वो वाइट कॉलर जॉब्स ही है, वो टर्शरी का पार्ट ही, लेकिन उसमें थोड़ी सी और ज़्यादा स्किल्स चाहिए। बैंकिंग सेक्टर, आईटी सेक्टर, भाई सॉफ्टवेयर इंजीनियर पढ़ा लिखा ही करेगा। एजुकेशन सेक्टर, जिस सेक्टर में हम हैं, ये भी आप देखेंगे क्वाटनरी सेक्टर का पार्ट है। क्वाटनरी सेक्टर को आप नॉलेज सेक्टर से भी रिलेट करते हैं। यहाँ पे नॉलेज बेस्ड सर्विस डिलीवरी होती है। किस चीज़ की सर्विस डिलीवरी होती है? नॉलेज की, है ना। तो नॉलेज का आदान प्रदान किया जाता है, नॉलेज की डिलीवरी की जाती है। जैसे आपके केपीओज हैं, ठीक है, नॉलेज प्रोसेस आउटसोर्सिंग, जैसे वहाँ पे आप देखेंगे, यहाँ पे आप देखेंगे बीपीओज आएँगे, कॉल सेंटर्स, ठीक है। अब आपका टीवी खराब है, आपने फिलिप्स के कॉल सेंटर कॉल किया, वहाँ जो पर्सन उठा रहा है कॉल वो कौन है? वो टर्शरी सेक्टर का पार्ट है, ठीक है, लेकिन टर्शरी में वो कम्युनिकेशन का या सर्विस सेक्टर का पार्ट हो सकता है। आपने एयरटेल की कंप्लेंट कर दी, टर्शरी सेक्टर का पार्ट है। लेकिन जब आप नॉलेज ले रहे हैं, सर्विस है, डॉक्टर्स, ठीक है, सर्विस है, डॉक्टर एक सर्विस दे रहा है, टीचर एक सर्विस दे रहा है, लेकिन वो कौन सी सर्विस है? वो सर्विस बेस्ड अपॉन नॉलेज है। वहाँ पे नॉलेज भी एक पार्ट है। वहाँ पे तो उस इंसान ने क्या किया फिलिप्स के केस में, सिर्फ आपकी कंप्लेंट रजिस्टर कर लिया, आपको कंप्लेंट नंबर दे दिया, आपको एक डेडलाइन दे दी कि इस दिन हमारा पर्सन आएगा और आपका टीवी सही करके जाएगा। यहाँ पे क्या हुआ, यहाँ पे जब आप मेरे से इंटरेक्ट कर रहे हैं तो मैं आपको कुछ नॉलेज भी दे रहा हूँ। टेक्निकली स्पीकिंग मैं सर्विस सेक्टर का पार्ट हूँ, लेकिन यहाँ पे मैं आपको नॉलेज डिलीवर कर रहा हूँ। तो ये हो गया आपका क्वाटनरी सेक्टर। अच्छा, इसी फील्ड से आगे थोड़ा सा बढ़े, एक हाईली स्किल्ड जॉब्स होती हैं। हाई स्किल्ड मतलब उनके लिए बहुत ज़्यादा स्किल्स चाहिए होती हैं और उन्हें आप गोल्ड जॉब्स कहते हैं। क्वाटनरी सेक्टर को आप सेम रखेंगे व्हाइट कॉलर जॉब्स में। एक हम बात करेंगे गोल्ड कॉलर जॉब्स की, मतलब एकदम सोने जैसी जिंदगी, एकदम गोल्ड है ना, तो सोने जैसी जिंदगी, कोई टेंशन नहीं, कोई कंपटीशन नहीं। ऐसी जगह जहाँ के बैठे हैं हम लोग, हमें कोई कंपटीशन भी नहीं, हमें कोई डर ही नहीं है, हम गोल्ड कॉलर लोग हैं, बहुत इनकम है, बड़ी बड़ी सैलरीज हैं, है ना, हाई प्रोफाइल सैलरीज हैं, करोड़ों के पैकेजेस हैं। कौन है हम लोग? हम हैं क्वीनरी सेक्टर वाले। हम कौन हैं? हम हैं गोल्ड कॉलर वाले, एकदम सोने का पट्टा अपना लगा हुआ है, टेंशन अपने को लाइफ में कोई नहीं है। तो यही हुआ गोल्ड कॉलर जॉब्स। अब गोल्ड कॉलर जॉब्स में कौन आएँगे? Scientist, nuclear scientist, R and D वाले, रिसर्च एंड डेवलपमेंट वाले, ठीक है, ब्यूरोक्रेसी। आईएएस बनने जाओगे तो तभी आईएएस बनने जा रहे हो, गोल्ड कॉलर बनोगे, कोई टेंशन नहीं लाइफ में। एक बार बन गए, सीधा आप जाके बैठे हैं बढ़िया जगह। तो साइंटिस्ट, ब्यूरोक्रेसी, सीईओस, ये सारी चीजें आपको क्या बनाएँगी? ये सारी चीजें आपको बनाएँगी, ये सब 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 क्वाटनरी सेक्टर का पार्ट है, ठीक है। तो आप गोल्ड कॉलर जॉब्स के पार्ट हो गए। आशा करता हूं ये बात आपको यहां तक समझ में आ गई है। क्लियर है? कोई डाउट? आगे चलते हैं। नेक्स्ट हम देखेंगे रोस्तो का पर्सपेक्टिव दिया हुआ है यहाँ पे। अब ये रोस्तो का पर्सपेक्टिव जो है इंपॉर्टेंट हो जाता है। रोस्तो क्या है, वो कहते थे 1960 में, हमारे लिए इतना इंपॉर्टेंट वैसे नहीं है, हमें समझने की जरूरत है। अभी हमने क्या पढ़ा, पाँच लीनियर पार्ट्स पढ़े इकोनॉमीज के, एक इकोनॉमी के पाँच पार्ट्स पढ़े।
रोस्तो कहते हैं कि कोई भी इकोनॉमी ग्रो कैसे करती है, इसी पांच ऑर्डर में करती है, one number, second number, third, fourth, fifth, मतलब primary, secondary, tertiary, quaternary, quinary, ये पांच एरियाज में वो करती जाती है डेवलप। इसको ना चैलेंज किया गया नाइनटीन एटीज़ और नाइंटीज़ में। कैसे चैलेंज हुआ? हमने कुछ एक्सेप्शंस देखे वर्ल्ड में। आपका इंडिया ही सबसे बड़ा एक्सेप्शन है, ठीक है। साउथ एशिया की, साउथ ईस्ट एशिया की बहुत सारी कंट्रीज एक्सेप्शन है। उन कंट्रीज ने क्या देखा? उन कंट्रीज ने प्राइमरी सेक्टर तो देखा, सेकेंडरी सेक्टर कभी नहीं देखा और सीधा टर्शरी सेक्टर पे जंप कर गए। जैसे कि अगर मैं आपको यहाँ इंडिया का एग्जाम्पल दूं, आज अगर आप इंडिया की बात करते हैं तो इंडिया क्या प्राइमरी सेक्टर है? अगर मैं आपसे पूछूं क्या इंडिया प्राइमरी सेक्टर है, तो अब आप पूछेंगे सर ये पता कैसे लगाएंगे? तो अब ये ऐसे पता लगाएंगे, ऐसी कोई भी सेक्टर जो इकोनॉमी में 50% से ज़्यादा यानी जीडीपी में मोर देन 50% कंट्रीब्यूशन कर रहा है, ठीक है, इकोनॉमी का कोई भी सेक्टर अगर जीडीपी में 50% से ज़्यादा कंट्रीब्यूशन कर रहा है तो वो क्या होगा? वो होगा आपका प्राइमरी, मतलब वही सेक्टर जो है वो मेन सेक्टर उस इकोनॉमी का माना जाएगा, या जो इकोनॉमी है वो उसी सेक्टर डोमिनेंट इकोनॉमी मानी जाएगी। क्लियर है? नहीं है तो एक एग्जाम्पल और देता हूं। चलो चलते हैं इंडिया की तरफ। मैं आपसे पूछूं इंडिया प्राइमरी सेक्टर इकोनॉमी है, सेकेंडरी सेक्टर इकोनॉमी है या टर्शरी सेक्टर इकोनॉमी है? जल्दी से कमेंट में बताओ, इसके बाद मैं आपको बताता हूं। इंडिया प्राइमरी सेक्टर इकोनॉमी है, इसको चेक करने के लिए हम क्या करेंगे? हम ये देखेंगे कि एग्रीकल्चर का कितना कंट्रीब्यूशन आपके जीडीपी में होता है, मतलब आपके जीडीपी का कितना परसेंटेज एग्रीकल्चर है, क्या वो 50% है? यहां पे आप चार्ट में देख पा रहे हैं 16-17 का डेटा है कि नहीं, 17.4% है जो अब 16% के आसपास आ चुका है, यानी आपकी जीडीपी का 16% ही एग्रीकल्चर सेक्टर है, ठीक है, एग्रीकल्चर सेक्टर का कंट्रीब्यूशन है। अगर 100 रुपए आपकी कंट्री की जीडीपी है तो 100 रुपए में केवल 16 रुपए ही एग्रीकल्चर का योगदान है, ऐसे समझिए। लेकिन ऐसा भारत में, ऐसा भारत में है, इसलिए हम क्या कहते हैं कि भारत प्राइमरी सेक्टर तो नहीं हुआ, बिल्कुल नहीं हुआ। चलो सेकेंडरी सेक्टर देख लेते हैं। अब बात करते हैं इंडस्ट्रियल सेक्टर की, तो उस हंड्रेड रुपीज में से सिर्फ थर्टी वन रुपी यानी थर्टी वन परसेंट जो है वो इंडस्ट्रियल सेक्टर का जीडीपी में कंट्रीब्यूशन है। तो इस हिसाब से आप क्या बोलेंगे, इंडिया सेकेंडरी सेक्टर भी नहीं हुआ। तो फिर क्या इंडिया टर्शरी सेक्टर है? बिल्कुल है, क्योंकि 54%, अप्रॉक्स 53.4% और टू बी प्रिसाइज 53.66% सर्विस सेक्टर जो है वो कंट्रीब्यूट करता है इंडिया की जीडीपी में। इंडिया की मैक्सिमम ग्रोथ जो है वो सर्विस सेक्टर से ही आती है। वो कहाँ से आती है? सर्विस सेक्टर से ही आती है। तो इंडिया को हम क्या कहेंगे कि India is a tertiary sector economy. India क्या है? इंडिया एक टर्शरी सेक्टर इकोनॉमी है, ठीक है। अब जैसा कि हमने क्या देखा, अब एक बार फिर से चलते हैं उस स्लाइड पर, रोस्तो की बात समझते हैं। रोस्तो ने कहा था कि देखो इकोनॉमीज इन पांच लीनियर लाइन से ही डेवलप होती हैं। ये रोस्तो ने 60 में कहा था। देखो ऐसा नहीं रोस्तो ने 60 में कहा था तो अब ये बात गलत नहीं हो सकती, गलत हो सकती है और गलत हुई है। India, Philippines, South East Asia जैसी कंट्रीज, थाईलैंड, इंडोनेशिया जैसी कंट्रीज के लिए ये चीज़ गलत हुई है। इंडिया प्राइमरली अगर आप 1950 में जाएंगे, जब हम बात करेंगे 1947 के बाद की प्लानिंग की, बजट की, तो हम वहाँ उस टाइम में देखेंगे कि इंडिया जो है वो एक प्राइमरी सेक्टर इकोनॉमी था। क्या था? एग्रीकल्चर डोमिनेंट इकोनॉमी था, कृषि बहुल देश था। इसको अगर हिंदी में समझे तो कृषि बहुल देश था। तो ऐसे में क्या हुआ, ऐसे में इंडिया को आप क्या बोलेंगे, प्राइमरी सेक्टर इकोनॉमी है। अब रोस्तो कहते हैं कि उसके बाद प्राइमरी सेक्टर तो बन गए, इसके बाद क्या बनोगे, सेकेंडरी सेक्टर बनोगे। इंडिया वो कभी नहीं बना। इंडिया में कभी भी इंडस्ट्रीज जो है वो डोमिनेंट नहीं हो पाई। इंडस्ट्रीज मात्र 25 से 30% तक ही आपका कंट्रीब्यूशन करती रही आपके जीडीपी में, सिर्फ इतना ही कंट्रीब्यूशन रहा। तो इसलिए इंडिया ने कभी ये सेकेंड स्टेज जो आप देख रहे हैं यहाँ पे सेकेंडरी सेक्टर की कभी देखी ही नहीं। अगर आप बात करें वेस्टर्न वर्ल्ड की, डेवलप्ड वर्ल्ड की, तो वो बहुत पहले कभी 15 16 सेंचुरी में क्या रही थी, वो रही थी एग्रीकल्चर डोमिनेंट कंट्रीज। फिर जैसे ही सेवनटीन सेंचुरी में इंडस्ट्रियलाइजेशन आया, फर्स्ट, फर्स्ट राउंड ऑफ जो इंडस्ट्रियलाइजेशन आया, फर्स्ट रेवोल्यूशन जो आया, उसमें उन कंट्रीज को, यूरोप की कंट्रीज, जर्मनी, यूके, फ्रांस, ठीक है, यूएसए, इन सब को इस इंडस्ट्रियलाइजेशन का बेनिफिट मिला। और ये सब क्या बन गई, ये agriculture dominant, sorry industrial dominant countries बन गई। तो इनके सेकेंडरी सेक्टर डोमिनेंट हो गए। अब ये कंट्रीज जो हैं ये टर्शरी सेक्टर बन चुकी हैं, क्योंकि अब चाइना जो है वो सेकेंडरी सेक्टर डोमिनेंट कंट्री बन चुका है, Vietnam secondary sector dominant country बन चुका है, ठीक है। तो इस तरह से आप देखेंगे कि ये रोस्तो की जो थीसिस थी ये गलत हुई। इंडिया जैसी कंट्रीज ने एक एक्सेप्शन क्रिएट किया और सेकेंडरी सेक्टर डोमिनेंट कंट्री हम कभी नहीं बन पाए, हम कभी भी इंडस्ट्रियल सेक्टर डोमिनेंट कंट्री नहीं बन पाए, ठीक है। तो यहाँ आशा करता हूँ यहाँ तक बातें क्लियर हो गई होंगी, सब कुछ आपको एकदम क्रिस्टल क्लियर होगा, मैं अपनी बात आपको ठीक से समझा पाया हूँ। नेक्स्ट टॉपिक जो हम करेंगे वो इकोनॉमिक सिस्टम्स करेंगे, उसमें हम देखेंगे टाइप्स ऑफ इकोनॉमीज, जिसमें आप कंफ्यूज रहते हैं, कैपिटलिज्म, सोशलिज्म, कम्युनिज्म, है ना। तो ये सारी चीज़ें हम आगे नेक्स्ट क्लास में देखेंगे। तब तक के लिए अगर आपको कोई डाउट्स हैं तो आप नीचे कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं। इस वीडियो को ध्यान से सुनने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। See you next time. God bless you all.